हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। और जैसा कि आप देख रहे हैं, आजकल हम अपने यूट्यूब चैनल पे जो है जितनी भी mechanical की जो कोर कंपनीज़ हैं, जैसे कि आपका बीपीसीएल हो गया, आपका जो है डेंसो हो गया, सुब्रोज़ हो गया, मारुति हो गया, हीरो हो गया, होंडा हो गई, ठीक है ना, और आपका डीआरडीओ और का भी हमने लिया था, जिसमें साइंटिस्ट बी के जो है जो क्वेश्चन है उनको लेकर हमने वीडियो बनाई थी, उसके interview में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसको लेकर के भी हमने वीडियो बनाई थी। और ऐसे ही आज हम escort कंपनी का लेके आए हैं, escort limited, जो कि आपका फरीदाबाद में है और escort जो है ट्रैक्टर बनाती है, ठीक है ना। तो आज हम escort कंपनी का जो है interview के क्वेश्चन जो आपके सामने रखेंगे। और ये जो वीडियो है ये mechanical और उसकी जो एलाइड ब्रांचेज़ हैं उसके बच्चे हैं OFF campus placement में किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उसमें उनका selection criteria क्या रहता है, तो आज की वीडियो में हम जो है ये सब जो है डिस्कस करने वाले हैं। और अगर आपने फर्स्ट टाइम मेरे यूट्यूब चैनल पे आए तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड सर्कल्स में, जिससे कि उनको भी इन्फॉर्मेशन मिले कि ऑफ कैंपस ऑन कैंपस में किस टाइप के क्वेश्चन जो हैं अलग अलग कंपनी से पूछे गए हैं। तो अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे हैं तो Escort Limited की वीडियो को आप देखेंगे तो उसके बाद जब डेंसो, सुब्रोज, मारुति, हीरो, होंडा और आपका जो है आपका डीआरडीओ और बीपीसीएल के जो इंटरव्यूज़ हैं उनको भी आप देख सकते हैं, जिससे कि आपको वो आइडिया लग जाएगा कि किस टाइप के interview जो हैं interview में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपका mechanical कोर कंपनीज़ में, ठीक है। जो बच्चे परसुइंग हैं, अभी engineering कर रहे हैं, तो वो बच्चे भी जो हैं इन वीडियोस को देख कर के ये आइडिया लगा सकते हैं कि फाइनल कैंपस में जो है ये कंपनी अगर उनके यहाँ आती हैं interview कैंपस प्लेसमेंट के लिए या फिर ऑफ कैंपस में बुलाती हैं, तो वहाँ पर उनको आइडिया रहेगा किस टाइप के क्वेश्चन जो है इनमें पूछे जा चुके हैं प्रीवियस ईयर्स में, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा टाइम को ना वो करते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज जो हम escort कंपनी का जो OFF campus placement है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले जो है OFF campus placement में जो बात आती है वो आती है आपका selection criteria को लेकर के कि जो है कंपनी का जो selection criteria है वो क्या रहता है, ठीक है ना। तो अगर आ, देखा जाए तो हालाँकि जो सीवी जो शॉर्टलिस्ट करती कंपनी, क्योंकि आप ऑफ कैंपस की अगर हम बात करें तो जाहिर सी बात है आपने जो है कंपनी का जो करियर का जो पेज है उस पर जा कर के आपने अप्लाई किया होगा, ठीक है ना, या फिर अपने कंपनी में जो है उनकी मेल आईडी पर रेज्यूम अपना फॉरवर्ड किया होगा। तो सो मैनी क्राइटेरियाज आपने कंपनी में जो है वहाँ पर जॉब के लिए जो है अपना सीवी जो है भेजा होगा। तो कंपनी जो है सबसे पहले जो है सीवी शॉर्टलिस्ट करती है, तो सीवी शॉर्टलिस्ट में कंपनी के डिपेंड करता है कि आपका उन्हें क्या रेज्यूमे चाहिए और सबसे पहली चीज़ है आपका परसेंटेज या फिर आपका सीजीपीए कितना है, ठीक है ना? आपका परसेंटेज या फिर आपका सीजीपीए कितना है, पहले चीज़ तो आपका यही है। तो मैक्सिमम अगर देखा जाता है तो जो सीजीपीए लिया है सिक्स पॉइंट फाइव से लेकर के आपका सेवन तक के जो बच्चे हैं उनको जो है कंपनी जो है अपने यहाँ एज ए फ्रेशर पे जो है बुला लेती है। तो OFF campusplacement जो हम बात कर रहे हैं, ये फ्रेशर स्टूडेंट्स के लिए बात कर रहे हैं, जो फ्रेशर्स हैं, ठीक है ना, फ्रेशर्स के लिए बात कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो ये है इसमें, तो सिक्स सिक्स पॉइंट फाइव या सेवन सी जी पी अगर है तो मैक्सिमम जो है कंपनी interview के लिए जो है अपने यहाँ बुला लेती है। तो पहला जो राउंड रहता है उसमें सीवी शॉर्टलिस्ट करते हैं उसमें, तो उसमें जैसे कि आपका इसमें काफ़ी बच्चों ने अप्लाई किया तो उसमें एलिमिनेशन राउंड करके जो है सिलेक्टेड बच्चों को जो है उसमें बुला लेगी कंपनी, ठीक है ना। तो उसके बाद जो है उसमें सपोज मान लीजिए कि उन्होंने बुलाया बच्चे, उसमें उन्होंने बुला लिया फोर्टी बुला लिया बच्चे बुलाया, थर्टी सिक्स बच्चों को बुला लिया। उसके बाद वो क्या करते हैं, सेकंड राउंड में ग्रुप डिस्कशन करेंगे। अब ग्रुप डिस्कशन में क्या होगा कि उसमें ग्रुप बना देंगे। अगर थर्टी सिक्स बच्चे हैं तो उसमें जो है नाइन नाइन स्टूडेंट्स के फोर ग्रुप बना देंगे, और अगर आपका फोर्टी है तो टेन टेन स्टूडेंट्स के फोर ग्रुप बना देंगे, ठीक है ना। और जैसा मैंने पता किया कि उसमें ग्रुप डिस्कशन में क्या है कि आपको पहले एक टॉपिक दे दिया जाएगा और उस पर जो है आप इंग्लिश हिंदी किसी में भी बोल सकते हो आप। जैसे कि मैं, मैं, मैंने पता किया तो उसमें ये बताया गया कि प्रीवियस ईयर्स में जो रहा है उसमें तो इंग्लिश और हिंदी दोनों ही लैंग्वेज थी कि आप किसी में बोल सकते हो, और 12 मिनट एक ग्रुप को दिया जाएगा, मतलब 12 मिनट एक ग्रुप को दिया जाएगा बोलने के लिए, ठीक है ना। तो 12 मिनट में जो भी टॉपिक आपको मिला होगा उस टॉपिक पे जो है उस ग्रुप को जो है बोलना होगा। तो उसमें जो है आपका पर्सनालिटी, उसमें आपका वे ऑफ टॉकिंग, आपका फ्लुएंसी और आपका जो है वोकेबलरी, ठीक है ना, आपका जो मतलब पर्सनालिटी है, एटीट्यूड जो है, वो सारी चीज़ें जो हैं वो आपका राउंड टू में जो है वो सिलेक्ट करेंगे। तो जो बच्चे यहाँ पर एलिमिनेट होंगे ग्रुप डिस्कशन जीडी में, उसके बाद वो बच्चे चले जाएँगे थर्ड राउंड के लिए। थर्ड राउंड जो होगा आपका टेक्निकल राउंड होगा, और टेक्निकल राउंड में जो है आपका जो टेक्निकल interview होगा उसमें टेक्निकल क्वेश्चंस पूछे जाएँगे आपके फील्ड से रिलेटेड। तो जो बच्चे वहाँ पर शॉर्टलिस्ट होंगे फिर वो चले जाएँगे राउंड फोर के लिए आपका एचआर interview के लिए, ठीक है ना। तो ये प्रॉपर क्राइटेरिया रहता है आपका जो Escort Limited का है कंपनी का। लेकिन क्राइटेरिया कब चेंज करती रहती हैं कंपनीज, जैसे सीजीपीए को लेकर के चेंज कर दिया, या फिर जब बच्चे बहुत ज़्यादा हो गए तो जीडी से पहले जो है एक रिटन टेस्ट का राउंड भी रख लेती हैं कंपनीज, या फिर क्या करती हैं कंपनी जो सीवी शॉर्ट लिस्टेड में जो है अगर उनको लगता है कि six point five seven C G P A में बच्चे बहुत ज़्यादा आ रहे हैं तो वो अपना जो परसेंटेज क्राइटेरिया उसको बढ़ा भी सकती है, जिससे कि लिमिटेड और क्रीम स्टूडेंट्स को जो है वो नेक्स्ट राउंड के लिए जो है शॉर्टलिस्ट कर सकें।
ठीक है ना। तो ये डिपेंड करता है कंपनी के ऊपर कि वो selection criteria में अगर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के हिसाब से, नंबर ऑफ रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो है अपने प्रोसीजर में चेंज कर सकती हैं कंपनियां, ठीक है। लेकिन लगभग लगभग यही राउंड्स रहते हैं, ठीक है ना। चलिए अब हम बात करते हैं, हम बात करें इसमें आपका टेक्निकल interview की और आपका जो एचआर interview है, हम बात करेंगे यहाँ पर इन दोनों राउंड्स के उसमें जो कि कोर्स से रिलेटेड है आपका, तो किस टाइप के क्वेश्चन जो है उसमें पूछे जाते हैं, तो वो क्वेश्चन जो है मैं आपके सामने आज रख रहा हूँ इस वीडियो में, ठीक है, जो कि escort में पूछे जा चुके हैं interview में। तो टेक्निकल राउंड की बात करेंगे सबसे पहले, तो उसमें पहला क्वेश्चन तो आपका tell me about yourself. तो आपको क्योंकि आपका जो एटीट्यूड है, आपकी जो पर्सनालिटी है और आपका जो वे ऑफ टॉकिंग है, आपकी जो वॉइस लेवल है, ये सब चीज़ें जो हैं जब अपने बारे में आप वहाँ एक समरी बताएंगे तो वहीं पर वो थोड़ा सा एनालाइज कर लेते हैं कि आपका जो नॉलेज है वो किस लेवल तक का है, ठीक है ना। चलिए इसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन था, discuss your resume for relevant job. और उसके बाद जो आपके रेज्यूम को थोड़ा सा आप पढ़ेंगे, देखेंगे आपके सामने, उसमें से क्वारीज करेंगे, आपने जो जो भी उसमें रेज्यूम में मेंशन किया हुआ है पहले उसी में से देखेंगे कि आपको कितना आ, उस रेज्यूम में जो आपने डाला है उसमें आपको कितनी आप स्ट्रेंथ आपकी कितनी है और जो आपने लिखा है वो आपको आता है कि नहीं आता है। तो अपने रेज्यूम को आप बिल्कुल वैसे ही बनाएं जिसमें कि आप जैसे आपको नॉलेज अच्छी हो, ठीक है ना। रेज्यूम में कुछ भी फालतू की चीज़ ऐड मत करना जिसमें आपको नॉलेज ना हो, तो आपको प्रॉब्लम होगा, फिर सिलेक्शन नहीं हो पाएगा आपका। तो रेज्यूम में आप जो भी चीज़ डाल रहे हैं उसको आपको अच्छे से डीपली आपको नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्योंकि आप फ्रेशर होंगे तो जाहिर सी बात है फ्रेशर से जो है आपका उनका अगला क्वेश्चन होगा what is your favourite subjects. अब एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, जो भी आप फ्रेशर लेवल पे आप जो भी अपने फेवरेट सब्जेक्ट में बताओगे, सपोज मैंने बोला मैन्युफैक्चरिंग साइंस मतलब वर्कशॉप टेक्नोलॉजी बोल दिया, या फिर मैंने ऑटोमोबाइल बोल दिया मैंने, ठीक है, दो सब्जेक्ट बोल दिए। अब अगर मैंने आपका मैन्युफैक्चरिंग साइंस या फिर वर्कशॉप टेक्नोलॉजी और आपका ऑटोमोबाइल मैंने बोला है, तो अब ये समझ लेना कि आगे के जो क्वेश्चंस होने वाले हैं वो आपके जो सब्जेक्ट आपने बोले हैं उनको उन्हीं दो सब्जेक्ट्स में से आपसे अच्छे से क्वेश्चंस जो हैं पुटअप होने वाले हैं, ठीक है ना। तो इसलिए जो भी सब्जेक्ट आप बोलें सोच समझ के बोलें कि जो सब्जेक्ट आप बोलने जा रहे हैं कि ये मेरे फेवरेट सब्जेक्ट हैं, उन्हीं सब्जेक्ट से जो है वो क्वेश्चंस पुटअप करेंगे। और अगर आप उन सब्जेक्ट में अच्छा रेस्पॉन्स देते हैं तो थोड़ा सा वो जो है वो अलग सब्जेक्ट में जाके भी देखेंगे कि वहाँ भी उन आपकी नॉलेज कैसी है, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है इस चीज़ का, फ्रेशर लेवल पे बहुत ज़रूरी है, ओके, चाहे आप कैंपस प्लेसमेंट में चाहे आप OFF campus placement में हो।
चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन था, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग साइंस से उन्होंने पूछा, क्योंकि कंपनी जो आपका प्रोडक्शन कंपनी है, तो आपका which manufacturing process is use in chassis manufacturing, जो हमारे ऑटोमोबाइल के जो व्हीकल्स होते हैं उनकी जो चेसिस होती है उसको मैन्युफैक्चर उनको मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए हाँ कौन से प्रोसेस का यूज़ किया जाता है, कौन से मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस का यूज़ किया जाता है। तो उसमें जो हम प्रोसेस यूज़ करते हैं वो होता है हमारा आर टी एम प्रोसेस, जो हम चेसिस बनाते हैं। हालांकि और भी बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस होते हैं, लेकिन अगर हम ट्रक की, बस की, इनकी चेसिस की अगर हम बात करें तो आर टी एम प्रोसेस के थ्रू जो है हम जो है चेसिस की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। या आपका रेसिन मोल्डिंग ट्रांसफ़र जो प्रोसेस है उसकी हेल्प से जो है चेसिस की मैन्युफैक्चरिंग की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, what are the different types of joining methods, कितने टाइप के जॉइनिंग मेथड्स होते हैं। तो जो जॉइनिंग मेथड्स होते हैं उसमें आपका वेल्डिंग हो गया, ब्रेजिंग हो गया, सोल्डरिंग हो गया, mechanical फास्टनिंग हो गया और आपका एडेसिव बॉन्डिंग्स वगैरह हो गई। तो ये जितने भी आपका ये आपका जॉइनिंग मेथड्स के अंदर आते हैं, ठीक है ना। तो ये इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका, which type of gear train use in wrist watch, जो हमारी जो रिस्ट वॉच होती है उसमें किस टाइप का गियर ट्रेन इन यूज़ की जाती है। तो उसमें जो हम गियर ट्रेन यूज़ करते हैं होती है हमारी एपिसाइक्लिक गियर ट्रेन। कौन सी यूज़ करते हैं gear train? Epicyclic gear train का हम यूज़ करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका, which how much axis in CNC machine, CNC machine में जो है वो कितनी एक्सिस पे काम करते हैं। अगर देखा जाए तो थ्री टू ट्वेल्व एक्सिस तक की जो है सीएनसी मशीन्स अवेलेबल हैं, ठीक है ना। तो इसका तो सिंपल सा कंसेप्ट है, डिपेंड करता है नंबर ऑफ ऑपरेशंस के ऊपर और उन्हीं ऑपरेशंस के अकॉर्डिंग जो है एक्सिस पे मशीनें काम करती हैं। तो थ्री टू ट्वेल्व एक्सिस तक की जो है आपको सीएनसी मशीन जो है अवेलेबल हैं, ठीक है ना, मार्केट में। अब तो और भी ज़्यादा आ गई होंगी, फोर्टीन भी होगी, सिक्सटीन भी होंगी, ठीक है ना। इसके बाद जो है अगला क्वेश्चन था इसमें draw indicated diagram of spark ignition engine compression ignition engine. तो आपका जो स्पार्क इग्निशन इंजन और कंप्रेशन इग्निशन इंजन जो है उसका जो इंडिकेटेड डायग्राम जो है उसको अगर ड्रॉ करने के लिए बोला गया है तो उसमें कैसे ड्रॉ करोगे। तो अगर हम ऐसा इंजन की बात करें तो ऐसा इंजन में जो है आप ये लगा लीजिए कि कुछ इस टाइप से जो है बनता है, ठीक है ना। और उसमें आपका ये आपका पीवी डायग्राम होगा, ठीक है ना, पीवी डायग्राम रहेगा। और इसमें यहाँ से इसको ले लेंगे, ये ले लेंगे यहाँ से, तो यहाँ पर आपका ये हो जाएगा आपका वी के, है ना, ये यहाँ पे इसको के कंप्रेशन होगा, ठीक है ना। और आपका जो कंप्रेशन चैम्बर कहलाएगा वो आपका, और के जो आपका कंप्रेशन होगा, ई आपका एक्सपेंशन होगा, तो आपका वी आपका वॉल्यूम होगा, ठीक है ना, एस आपका सेक्शन होगा, ठीक है ना। इसमें यहाँ पर इसको ठीक है ना, ये आपका यहाँ पर सेक्शन होगा इसके अंदर, ठीक है ना, ये वॉल्यूम होगा पूरा पिस्टन के मूवमेंट का, ठीक है ना। तो इस तरह से जो आपका स्पार्क इग्निशन इंजन का जो आपका पीवी डायग्राम बनेगा, इंडिकेटेड डायग्राम का। अब दूसरी बात है कि कि ये कॉर्नर क्यों नहीं है इसमें, क्योंकि अगर हम थ्योरेटिकल वाला देखेंगे तो थ्योरेटिकल वाले में क्या होगा, आपका कॉर्नर होंगे, ठीक है ना। तो इसमें कॉर्नर ये राउंड, इसका मतलब राउंड इसलिए है क्योंकि जो हमारे इनलेट आउटलेट वाल्व जो है वो टाइम से पहले जो है आपका ओपन होंगे, टाइम से पहले क्लोज होंगे, तो इसलिए ये क्या होंगे, राउंड होंगे। तो आपका एक्चुअल जो हमारा इंडिकेटेड डायग्राम है उस तरह का बनेगा। और थ्योरेटिकल वाला जो होता है उसमें हम मानते हैं कि जब वो कंप्लीट क्लोज होगा तभी अगला वाल्व खुलेगा, जबकि थ्योरेटिकल में ऐसा है लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है, ठीक है ना। तो ये तो हुआ आपका स्पार्क इग्निशन इंजन का। अब अगर बात करना चाहें आपका सीआई इंजन का, तो सीआई इंजन में अगर आप देखेंगे तो उसमें आपका जो पीवी डायग्राम होगा आपका, इसमें यहाँ पर ऐसे ले लीजिए, ठीक है, और ये इसको आप यहाँ से राउंड ले लीजिए, ठीक है, इस तरह से, और यहाँ से फिर आप ये हो जाएगा, ठीक है, इसमें आपका सक्शन होगा, एग्जॉस्ट होगा, ठीक है, कंप्रेशन होगा, एक्सपेंशन होगा, ठीक है, ये आपका बनेगा, ठीक है ना, ये वॉल्यूम, ये आपका प्रेशर आ जाएगा, ठीक है। इस पर आप ले लीजिए यहाँ पर वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है ना। तो इस तरह से आपका ये आपका वी एस होगा और आपका यहाँ पर ये आपका क्लियरेंस वॉल्यूम होगा, ये सक्शन वॉल्यूम होगा, ठीक है ना। तो इस तरह से आपका जो है ये आपका इंडिकेटेड डायग्राम बनेगा कंप्रेशन इग्निशन इंजन का, ठीक है ना। ये थियोरेटिकल टाइप का डायग्राम बनाया मैंने, ठीक है। तो ड्रॉ करने के लिए आ सकता है, तो आपको ड्रॉ करना है, इसको एक्सप्लेन करके बताना होगा, सक्शन का एक्सपेंशन, कंप्रेशन, ठीक है ना, उसके बाद एक्सपेंशन, फिर एग्जॉस्ट, चार स्ट्रोक इस पर समझाने होंगे, ठीक है। इस तरीके से जो है आपको ड्रॉ के दिखाना होगा। चलिए अब हम इसके बाद लेते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें पूछा है कि why we open inlet before TDC. जो इनलेट वाल्व जो है टॉप डेड पिस्टन के टॉप डेड सेंटर पे पहुँचने से पहले ही जो है वो ओपन क्यों हो जाता है, ठीक है ना। जो आपका इनलेट वाल्व है तो पिस्टन के टीडीसी पे पहुँचने से पहले, टॉप डेड सेंटर पे पहुँचने से पहले जो है ओपन क्यों हो जाता है। तो इसमें आप कह सकते हो the inlet valve is given a late opening before the piston reach top dead center on the exhaust stroke so that the least resistance is offered to the incoming flow of air and petrol mixture as the piston begin it induction stroke. ठीक है ना, तो ये प्रॉपर इसमें आंसर दे सकते हैं। मैं दोबारा बता देता हूँ, the inlet valve is given a lead opening before the piston reach top dead center on the exhaust stroke so that lead resistance is offered to the incoming flow of air and petrol mixture as the piston begins its induction stroke. ठीक है ना, तो ये इसका आंसर होगा। चलिए अब अगला लेते हैं question number nine, why spark plug at a given particular angle. जो स्पार्क प्लग जो है वो uh, एक गिवन पर्टिकुलर एंगल पे क्यों होता है, उसका सबसे बड़ा कारण है कि देखो इसमें मेन बात यह है कि जो स्पार्क प्लग जो है इसको एक डेफिनेट पोजीशन पे होना बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज़ क्या, क्योंकि अगर चाहते हैं कि इंजन की जो परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छी है कंबस्चन के दौरान, तो उस टाइम पर जो है आपका जो स्पार्क प्लग है उसकी ऐसी जगह पोजीशन होनी चाहिए जहाँ से कि जब वो आपका फ्यूल को स्प्रे करे उस पर तो आपका चार्ज जो है वो कम्प्लीटली बर्न हो जाना चाहिए। ऐसा ना है कि जब वो आपका स्प्रे करता है या ऑटोमाइजेशन करता है आपका एयर फ्यूल मिक्सचर का, तो वो अगर प्रॉपर एरिया पर नहीं होगा तो उसमें अनबर्न फ्यूल रह जाएगा, कुछ बर्न फ्यूल होगा, तो उससे क्या होगा आपके इंजन के जो लाइफ है उस पर फ़र्क पड़ेगा और आपका चार्ज जो कंप्लीट बर्न नहीं होगा। तो इसलिए जो है हमारा जो स्पार्क प्लग है उसको एक डेफिनेट पोजीशन पे होना बहुत ज़रूरी है। अब उसमें आप कह सकते हो कि स्पार्क प्लग जो हमारा ऐसी जगह जगह पर लोकेट होना चाहिए कि जहाँ पर शॉर्ट आपका शॉर्टर फ्लेम ट्रेवल हो और उसमें चार्ज जो सारा का सारा जो बर्न हो जाए और हमारा जो जो स्पार्क प्लग है इस, इस तरह से पोजीशन पर रहे कि वो एग्जॉस्ट के नियर रहे और जब वो स्प्रे के तो एग्जॉस्ट की तरफ से स्प्रे जो है इनलेट जो इनलेट की तरफ है वहाँ तक स्प्रे करे, जिससे कि जो है वहाँ जो फ्रेश चार्ज आ रहा है आउटलेट टू इनलेट की तरफ जितना भी चार्ज है वो सारा का सारा उसमें बर्न हो जाए। ठीक है ना, तो इस तरह से हमको उसकी प्रॉपर पोजीशन को सेट करना होगा जिससे कि जो चार्ज है वो कम्प्लीटली बर्न हो, बहुत कम टाइम में बर्न हो और एक्स और अच्छे अमाउंट में जो है पावर स्ट्रोक मिल सके और चार्ज कम्प्लीटली बर्न हो सके। ठीक है ना, तो इसीलिए जो है स्पार्क प्लग जो है एक पर्टिकुलर एंगल पे होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो ये जो इसका आंसर होगा आपका। चलिए अब लेते हैं अगला question, question number nine, if we change the angle so what effect will occur. तो ये उसी पे ही पूछ लिया, तो मैंने आपको वो बता दिया पिछले क्वेश्चन में आगे। ये क्वेश्चन जो प्रीवियस क्वेश्चन से रिलेटेड कि स्पार्क प्लग जो है आपका एक अलग पर्टिकुलर एंगल पे क्यों होना चाहिए, और दूसरी बात है अगर उसके एंगल को हम चेंज करते हैं उससे क्या होगा। अगर हम उसके एंगल को चेंज कर देते हैं तो सिंपल सी बात है, अगर हमने एंगल चेंज किया और इस तरह से एंगल को चेंज किया कि जो चार्ज है वो उसमें कम, जो शॉर्ट जो फ्लेम ट्रेवल जो है आपका ऑटोमाइजेशन ऑफ द फ्यूल जो है वो प्रॉपर नहीं हो पा रहा है पूरे आपका मिक्सचर के ऊपर, तो उस केस में आपका जो फ्यूल है कंप्लीट बर्न नहीं होगा। दूसरी बात जो है आपका जो है उसमें जो फ्यूल जो है वो आपका जो है आपका वेस्ट होगा। और तीसरी बात जो है आपका इंजन जो है नॉइज़ करेगा। चौथी बात जो आपको पावर जो है वो कम मिलेगी। पांचवी बात जो है आपका इंजन जो है प्रॉपर वर्क नहीं करेगा। ठीक है, तो इस तरह की सो मेनी प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी। तो इसलिए हमारा जो आपका स्पार्क प्लग है उसको प्रॉपर एक डेफिनेट पोजीशन पे होना बहुत ज़रूरी है। चलिए अब डिज़ाइन ब्रेकिंग सिस्टम, तो आपको इसमें जो आपका ब्रेकिंग सिस्टम जो है उसको आपकी ड्राइंग बना के आपको दिखानी है। अब मैं यहाँ उसकी ड्राइंग बनाऊंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, लेकिन उसका सिंपल सा मोटा मोटा लाइन डायग्राम आपको बना के दिखाना है वहाँ पर कि आपका एक व्हील ये है, दूसरा व्हील ये है, तीसरा व्हील, चौथा चार व्हील हैं, ठीक है ना। यहाँ पर आपका दिया हुआ है पैडल प्रेस करने के लिए, यहाँ आपका सिलेंडर लगा हुआ है, ये कनेक्ट है आपका चारों आपके व्हील्स के साथ में। तो जब यहाँ से पिस्टन जो है प्रेस करोगे आप, इससे ब्रेक लगाओगे तो फ्लूइड आपका जाएगा और उससे क्या होगा, आपका ब्रेक अप्लाई होगी, ठीक है ना। तो इस तरह से आपको जो है इसका एक मोटा मोटा लाइन डायग्राम बना के जो है ब्रेक सिस्टम का ड्राइंग बना के जो है दिखाना है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है what do mean by quality. अब जैसे क्वेश्चन जो चल रहे थे आपका मैन्युफैक्चरिंग से और आपका ऑटोमोबाइल से चल रहे थे, अब उसमें उन्होंने जो आपका मटेरियल साइंस भी लगा दी उसमें। अब आपका प्रोसेस कंट्रोल से ले लिया, क्वालिटी क्या होती है, तो quality is the totality of a feature and characteristic of a product और service that bear on its ability to satisfy given needs, ठीक है ना। तो ये क्या कहलाएगी, अब क्वालिटी कहलाएगी। तो quality is the totality of a features and characteristics of a product और service that bear on its ability to satisfy given needs, quality कहलाएगी, ठीक है। अब टाइप्स ऑफ क्वालिटी पूछी, क्वालिटी कितने टाइप की होती है, तो क्वालिटी चार टाइप की होती है। इसमें आपको ले सकते हो प्रोसेस कंट्रोल हो गई आपका, कंट्रोल चार्ट हो गई, एक्सेप्टेंस सैम्पलिंग हो गई, आपका प्रोडक्ट क्वालिटी कंट्रोल हो गया, ठीक है। These are the types of the quality. मैंने question related to BTP और आपका एमटीपी, और बीटीपी और एमटीपी से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे गए कि what do mean by BTP and what do mean by MTP, BTP MTP में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है ना, उसका डायग्राम वगैरह बनवा के जो है क्वेश्चन पूछे गए, तो उससे भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है। इसके बाद जो है interview जो हुआ था आपका एचआर राउंड का interview हुआ। एचआर interview में जो क्वेश्चंस जो बच्चे उसमें सेलेक्ट हुए वो एचआर interview के लिए गए और एचआर interview जो क्वेश्चन पुट हुआ आपके सामने, tell me about yourself in details. अब यहाँ पर क्या था कि डिटेल में पूछा है, तो आपको शुरू से बताना है कि आपका नाम, ठीक है ना, आप कहाँ रहते हो, उसके बाद जो आपने टेंथ की कहाँ से की, क्या, क्या परसेंटेज रहा टेंथ में आपका, आपने ट्वेल्थ की तो ट्वेल्थ कहाँ से की, आपका क्या परसेंटेज रहा, किस ईयर में की। तो ऐसे आपको कंप्लीट जो है अपने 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 बारे में, अपने थोड़ा फैमिली के बारे में, तो वो आपको यहाँ पर डिटेल में एक्सप्लेन करके बताना है उनको एचआर डिपार्टमेंट में जो भी आपका interview लेंगे। उस पर अगला question, what is the weak point, आपका वीक पॉइंट क्या है, तो अपना जो भी आपका वीक पॉइंट हो वो उनको बताना है, ठीक है ना। उसके बाद next question, what you are looking there, तो आप अगर Escort Limited में आप जो गए हैं जॉब के लिए तो वहाँ आप क्या देखते हैं, मतलब uh, क्या लगा आपको वहाँ पर कि आपको वहाँ जॉब के लिए जाना चाहिए, तो आपको उस पर भी एक पॉजिटिव अपना आंसर देना है। One improvement you done there, कोई ऐसा एक इम्प्रूवमेंट आप बताओ कि अगर आपको सिलेक्ट किया है तो यहाँ पर क्या इम्प्रूवमेंट आप कर सकते हो, ऐसा कोई इम्प्रूवमेंट अगर आपको लगता है तो वो आप बताओ, ऐसा क्या इम्प्रूवमेंट हो सकता है और वो आपको एक्सप्लेन करना है वहाँ पर, पॉजिटिव वे में होना चाहिए इम्प्रूवमेंट भी। अ, अगला question, why you want to join Escort, आप escort को क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, तो ये क्वेश्चन है, इसका एक पॉजिटिव आंसर आपको सोच के रखना है। How you start your day, आप अगर आपको आपका दिन हो सुबह से आपको अपना दिन स्टार्ट करना है तो अपने दिन को आप कैसे स्टार्ट करेंगे, तो ठीक है, एक जनरल आपसे एक एचआर में बात हो रही है, फ्रैंकली आपसे बात कर रहे हैं, तो आपको एक पॉजिटिव एटीट्यूड में एक अच्छा आंसर आपको वहाँ देने हैं। Where will you see yourself after thirty year, तीस साल बाद आप अपने आप को कहाँ देखते हैं, तो ये भी एक क्वेश्चन है, तो आपको इसका आंसर सोच के रखना है, जवाब देना है। तो इसी टाइप के क्वेश्चन जो है एचआर में पूछे जाते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो ये क्वेश्चन आपके सामने मैंने रखे जो कि आपका Escort Limited company से थे, जो कि ट्रैक्टर्स वगैरह मैन्युफैक्चरिंग करती है। अब आपके सामने स्क्रीन पे जो आपको एक बुक दिखाई दे रही है, ये आपका mechanical companies technical interview questions with explanation e book है। ये ई बुक जो है मेरे द्वारा लिखी गई है और इस ई बुक में जो है टोटल आपको हंड्रेड जो है mechanical के जो है interview के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है mechanical कोर के स्टूडेंट्स के लिए, mechanical और एलाइड ब्रांचेस के जो बच्चे हैं उनके लिए। अगर आप इस बुक को लेना चाहते हो तो ले सकते हैं। ये बुक बहुत बहुत ही कम रेट में जो है आपको अमेज़ॉन पे मिल जाएगी। आपको ये लिंक दिखाई दे रहा होगा, ये लिंक आपको मेरी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। तो आपको ई बुक के फॉर्म में मिलेगा, जिसको कि आप किंडल स्टोर से जो है आप इसको डाउनलोड करके जो है आप किंडल स्टोर पर पढ़ सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप इस बुक की पीडीएफ लेना चाहते हैं तो इस बुक की पीडीएफ के लिए आपको जो है मेरा जो ऑनलाइन डिजिटल बुक स्टोर है इस पे आप जा सकते हैं। वहाँ से आप जो है इसको परचेज़ करके जो है इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और इस बुक को अपने मोबाइल में सेव कर सकते हैं और आपको जब मन करे जहाँ चाहे आप इसको पढ़ सकते हैं। चाहे अमेज़ोन से भी आप डाउनलोड करके उसको पढ़ सकते हैं और चाहे तो आप ऑनलाइन जो बुक स्टोर है इंस्टा मोजो पे वहाँ से भी आप इसको ले सकते हैं।
सेम इसी तरीके से अगली बुक है डीआरडीओ टेक्निकल interview की। इसमें भी आपका mechanical कोड से रिलेटेड ये बुक है। Mechanical उसकी जो अलाइड ब्रांचेज हैं, अलाइड ब्रांचेज में आपका जो है प्रोडक्शन आता है, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग आता है, आपका mechanical मेंटेनेंस आता है, ऑटोमोबाइल आता है, एयरोनॉटिक्स इंजीनियरिंग आती है। तो अगर आप इस इस बुक को लेना चाहते हैं, आप डीआरडीओ से रिलेटेड है, इसमें आपका 300 क्वेश्चन है mechanical के कोर और जो कि interview में पूछे गए हैं डीआरडीओ में। तो हालांकि interview में किसी भी कंपनी में कहीं से कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्योंकि interview में टेक्निकल के कोई सीमा नहीं है, इन्फिनिटी है। तो ये क्वेश्चंस भी आपको काफ़ी हेल्प करेंगे आपकी ऑफ कैंपस, ऑन कैंपस या किसी भी कंपनी की interview की प्रिपरेशन में। तो विद explanation इसमें डिटेल में दिए गए हैं। तो ये बुक भी आपको अमेज़ॉन पे मिल जाएगी बहुत कम प्राइस में, और आप चाहे तो उसको पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो इंस्टा मोजो पे जो है जो लिंक मैंने दिया है वहाँ पर जा कर के जो है आप इस बुक को परचेज़ कर सकते हैं। पीडीएफ डाउनलोड करने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट आप देख सकते हैं theory of machine. Theory of machine की भी ये बुक मैंने लिखी है, इसमें 500 क्वेश्चंस हैं, चैप्टर वाइज मैंने दिए हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बुक भी आपको अमेज़ॉन पे और इंस्टा मोजो पे मिल जाएगी। इसमें 500 एम सी क्वेश्चन है थ्योरी ऑफ मशीन से, ठीक है ना। तो ये बुक भी आपको किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करने में आपको काफ़ी हेल्प करेगी। तो इसका इन सभी बुक्स के इसके अलावा और भी बुक्स हैं आपका एच पी सी एल, आपके boiler technician, H P C L maintenance technician, ठीक है ना आपका। और उसके अलावा जो आपका सब असिस्टेंट इंजीनियर का आपको मिल जाएगी वेस्ट बंगाल की। और उसके अलावा जो आपका assistant motor vehicle inspector, RTO inspector की आपको बुक मिल जाएगी, ठीक है ना। और उसके अलावा जो क्रैश कोर्स सीरीज़ मिल जाएगी। तो आप इंस्टा मोजो पे जो ऑनलाइन बुक स्टोर है वहाँ पर सारे बुक्स आपको मिल जाएंगी, और अमेज़ॉन पे भी जो है आपको काफ़ी सारी बुक्स मिल जाएंगी। तो आप वहाँ जाके जाके उन बुक्स को देख सकते हैं और परचेज़ कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो आज की जो वीडियो है मैं यहीं पे इसको कंप्लीट करता हूँ। I hope so इस वीडियो से आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अलग mechanical कोर कंपनी के interview के साथ में। Okay, thank you.